आज से लगभग 25 वर्ष पूर्व लिखा एक व्यंग प्रस्तुत है। रचना का शीर्षक है एक व्यंग्यकार की आत्मकथा। यह एक व्यंग्यकार की आत्मकथा है। इसमें आपको एक गधे की आत्मकथा से ज़्यादा आनंद आएगा। गधा जमाने का बोझ ढोता है, व्यंग्यकार समाज की विडंबनाओं को पूरी शिद्दत से महसूस करता है। इसके बाद भी दोनों बेचारे इतने भले होते हैं कि वक्त बेवक्त ढेंचू ढेंचू करके आप सबका मनोरंजन करते हैं। यदि आप हमारी पीड़ा को न समझकर केवल मुस्कुराते हैं तो आपसे बढ़कर गधा कोई नहीं। क्षमा करें, हमारी भाषा ही कुछ ऐसी होती है। इस आत्मकथा में जितने प्रयोग सत्य के साथ किए गए हैं, उससे कहीं अधिक असत्य के साथ। यह निर्णय आपको करना होगा कि क्या सत्य है और क्या असत्य। मोटे तौर पर उपलब्धियों के ब्यौरे को झूठा माने और चारित्रिक कमजोरियों के चित्रण को सच्चा जाने। आत्मकथा का जो अंश अच्छा लगे उसे चुराया हुआ समझें और जो घटिया लगे उसे मौलिक मान लें। जहाँ कोई बात समझ में ना आए तो उसका ठीक विपरीत अर्थ लगाएं, क्योंकि व्यंग्यकार शीर्षासन के शौकीन माने जाते हैं। व्यंग्यकार जमाने के साथ चलता है और उनको पहचानता है जो गिरगिट की तरह रंग बदलते हैं। आपकी रुचि और रुझान की भी उसे पहचान है, इसलिए उसकी आत्मकथा में आपको भरपूर मसाला मिलेगा। इस व्यंग्यकार की हार्दिक और शारीरिक ख्वाहिश है कि वह भी कमला दास और खुशवंत सिंह की तरह चर्चित हो। इसके लिए वह आवश्यक हथकंडे अपनाने को भी तैयार है।
अब आत्मकथा प्रारंभ होती है। संयोग से मेरा कलयुगी अवतार संस्कारधानी जबलपुर में हुआ, जहाँ से ओशो रजनीश, महर्षि महेश योगी और हरिशंकर परसाई ताल्लुक़ रखते हैं। आज तक मैं यह नहीं समझ पाया कि लुच्चों लफंगों के लिए मशहूर इस शहर को संस्कारधानी क्यों कहा जाता है। भगवान रजनीश की प्रवचन पुस्तक संभोग से समाधि की ओर का गहन अध्ययन मैंने जवानी के दिनों में गैर धार्मिक कारणों से किया था। महर्षि महेश योगी के प्रति मेरी गहरी श्रद्धा तब से है जब उन्होंने भावातीत ध्यान के माध्यम से विश्व शांति का अनुष्ठान किया था और अमेरिका ने इराक पर कारपेट बमबारी कर दी थी। हरिशंकर परसाई का प्रभाव अलबत्ता मेरी सोच पर पर्याप्त रूप से पड़ा है। शायद वे ही इस व्यंग्यकार के प्रेरणा पुरुष हैं। उनकी तरह लिखना पढ़ना चाहता हूँ, लेकिन टांगें तोड़वाने में मुझे डर लगता है। मैं प्रतिबद्धता का जोखिम मौका देखकर उठाता हूँ। हरिशंकर परसाई के सानिध्य में कुछ बातें सीखी। व्यंग्यकार कोई विदूषक या मस्खरा नहीं होता। वह पूरी गंभीरता और सूक्ष्मता के साथ घटनाओं को देखता है, उनका बुद्धिमत्तापूर्ण विश्लेषण करता है और विसंगतियों पर निर्ममता से प्रहार करता है। एक बात में अवश्य वे मुझे मिसगाइड कर गए। उन्होंने मुझे ध्यानपूर्वक रविंद्रनाथ त्यागी की रचनाएँ पढ़ने की सलाह दी। मैंने उनकी आज्ञा का पालन किया। प्रारंभ में तो बहुत आनंद आया, लेकिन जब प्रत्येक व्यंग में महिलाओं का नखशिख वर्णन आने लगा तो मैं दिग्भ्रमित सा हो गया।
लिखते पढ़ते वक्त मुझे जगह जगह गद्य में उरोज और नितंब छिपे दिखाई देने लगे और मेरी बुद्धि व गद्य भ्रष्ट होते गए। मुझे लगता है कि सम्मानित व्यंग्यकार की खोपड़ी में कोई रीतिकालीन पुर्जा आज भी फिट है। मेरे लेखन में जहाँ कहीं घटियापन नजर आए तो उसके लिए आदरणीय रविंद्रनाथ त्यागी को जिम्मेदार माना जाए। शरद जोशी के व्यंग मैं मंत्रमुग्ध होकर पढ़ता और सुनता था। उनकी शब्द छटा अलौकिक होती थी और मैं मुक्त मन और कंठ से उसकी प्रशंसा करता था। लेकिन उनके चेलों में एक अजब सी संकीर्णता व विचारहीनता दृष्टिगोचर होती है। वे हरिशंकर परसाई और उनके स्कूल के सभी व्यंग्यकारों को खारिज करते हैं, जबकि उनके स्वयं के लेखन में दृष्टि शून्यता है। मैंने व्यंग्य लेखन की शुरुआत भोपाल में की थी, लेकिन ऐसे व्यंग्यकारों से दूर ही दूर रहा। छत्तीसगढ़ अंचल के कुछ नामी व्यंग्यकारों के प्रति मेरी श्रद्धा काफ़ी कोशिशों के बाद भी उमड़ नहीं पाती। आज तक मैं यह नहीं समझ सका कि इतने बड़े सरकारी अधिकारी होते हुए भी श्रीलाल शुक्ल और रविंद्र त्यागी इतने अच्छे व्यंग कैसे लिखते रहे। मैं एक अदना सा बैंक अधिकारी हूँ, लेकिन लाख चाहते हुए भी लिखने पढ़ने के लिए उतना समय नहीं दे पाता जितना उच्च कोटि के लेखन के लिए आवश्यक है। नतीजा यह है कि मेरी गिनती ना तो अच्छे अधिकारियों में होती है, न ही अच्छे व्यंग्यकारों में। मैं विज्ञान का विद्यार्थी था। यह मेरी ताकत भी है और कमजोरी भी। जीवन और लेखन के प्रति वैज्ञानिक दृष्टि मेरा एसेट है और साहित्य का घोर अज्ञान मेरी कमी।
व्यंग की दुनिया में महिला व्यंग लेखिकाओं और प्रशंसिकाओं की कमी बेहद खलती है। शायद व्यंग्य शब्द में ही विकर्षण विकर्षण प्रतिध्वनित होता है। फिर भी भविष्य के प्रति यह व्यंग्यकार आशावान है और इंतज़ार के मीठे फलों के लिए पलक पावड़े बिछाए बैठा है। एक गृहस्थ व्यंग्यकार इससे अधिक खुले आमंत्रण का खतरा मोल नहीं ले सकता। मेरी इकलौती बीवी और मेरा इकलौता बालक सब कुछ जानते समझते हुए मुस्कुराकर सब कुछ झेलते रहते हैं। उन पर दो अलग अलग व्यंग्य महाकाव्य बुढ़ापे में रचूँगा। अभी रिस्क लेना ठीक नहीं है। अपने प्रेम प्रसंगों पर भी फुर्सत में कभी लिखूँगा। इनमें धर्म, संप्रदाय और प्रदेशों की संकीर्ण मानसिकता से ऊपर उठकर अनेकता में एकता की राष्ट्रीय भावना आपको दिखाई देगी। प्रारंभिक प्रेम कथाएँ प्लेटोनिक हैं और बाद वाली फ्रॉइडियन, यानी मैं निरंतर विकास क्रम में आगे बढ़ता रहता हूँ। लेखन और प्रकाशन के क्षेत्र में मैं बहुत लकी रहा। थोड़ा लिखकर खूब छपा और प्रसिद्धि पाई। कुछ साहित्य संपादक मेरे खास मित्र हैं और कुछ पंकज बिष्ट के धोखे में मुझे बेधड़क छाप देते हैं। कई बार आकाशवाणी और दूरदर्शन पर भी मैं पंकज बिष्ट के नाम से वार्ताएँ प्रसारित कर चुका हूँ। स्थानांतरण के बाद जब किसी नए नगर में पहुँचता हूँ तो शायद इसीलिए मेरा परिचय सुविख्यात लेखक के रूप में कराया जाता है। मैं खामोश रहता हूँ। मेरा पहला व्यंग्य संग्रह तिरछी नज़र भी उसी धोखे में छप गया। प्रकाशक बेचारा आज तक पछता रहा है। पुस्तक का शीर्षक देखकर गलतफहमी में नौजवान और बूढ़े सभी इसे रस लेकर एकांत में पढ़ते हैं। बच्चे उसको पढ़कर बाल साहित्य का आनंद पाते हैं।
कुछ विद्वान आलोचकों ने इस भ्रम में पहले संकलन की तारीफ कर दी कि शायद आगे चलकर मैं बेहतर लिखने लगूं। पाठकों को मैं खुशवंत सिंह की तरह मसाले का प्रलोभन देता रहता हूँ और वे मेरी रचनाएँ किसी झूठी उम्मीद में पढ़ते चले जाते हैं। साहित्यिक मित्रों को बेवकूफ़ बनाना ज़्यादा मुश्किल नहीं होता। उन्होंने लिखना, पढ़ना, सोचना, समझना काफ़ी समय पहले से बंद किया होता है। उनसे मिलते ही मैं उनकी कीर्ति की चर्चा करने लगता हूँ और वे जाते ही मेरी प्रतिष्ठा बढ़ाने में लग जाते हैं। साहित्य का संसार अंदर और बाहर बड़ा मज़ेदार है। समाज में व्यंग्यकार कोई बहुत अधिक सम्माननीय जीव नहीं माना जाता। इस जंतु को थोड़ी बहुत स्वीकृति भय बिन होए न प्रीति के सूत्र के अंतर्गत ही मिलती है। ना समझ लोग उससे उसी तरह खौफ खाते हैं जैसे क्रिकेट में बल्लेबाज तूफानी गेंदबाजों से आतंकित होते हैं। मुझे तो लेग स्पिन गेंदबाजी में ज़्यादा आनंद आता है। लाइन, लेंथ और फ्लाइट में परिवर्तन करते हुए लेग स्पिन के बीच में अचानक गुगली या फ्लिपर फेंकने का जो आनंद है वो बाउंसर पटकने में कहाँ। सार्थक और मारक व्यंग वही है जिसमें खिलाड़ी क्लीन बोल्ड भी हो जाए और अपनी मूर्खता पर तिलमिलाने भी लगे। व्यंग में लक्ष्य भेदन की कुशलता के साथ साथ अगर खेल भावना, क्रीड़ा कौतुक और खिलंदड़पन भी हो तो आनंद कई गुना बढ़ जाता है। गंभीरता अपनी जगह है और छेड़छाड़ का मज़ा अपनी जगह। यह आत्मकथा मैंने बड़ी संजीदगी के साथ शुरू की थी, लेकिन लंबा लिखने का धैर्य मुझमें नहीं है और जो कुछ भी आड़ा तिरछा लिखता हूँ उसे छपवाने की मुझे जल्दबाजी रहती है। अतः आत्मकथा ना सही, फिलहाल आत्मकथा की भूमिका पढ़कर ही कृतार्थ हूँ।
शुभ चिंतकों की सलाह पर धीरे धीरे मैं अपने व्यंगों को च्युइंगम की तरह खींचने का अभ्यास कर रहा हूँ। अगर सफल हुआ तो कभी न कभी अपनी आत्मकथा अवश्य लिखूँगा। धन्यवाद।